Hello friends, welcome to my channel vba Fun. और in coming weeks there is a lots of project which is a never seen before episode. इसमें पहला जो आप नेक्स्ट सैटरडे को देखने वाले हैं photo gallary, जहां पे आप देखेंगे कि जस्ट आप अपना फोल्डर सेलेक्ट करेंगे and then your all the pictures, जितने भी पिक्चर हैं आपके फोल्डर्स में वो सभी के सभी आपके userform में शो हो जाएंगे। जहां पे मैंने ये भी एक एबिलिटी इसमें दिया है कि if you want to delete any photo then you just select and select the photo and click on the delete photo. You will see कि that photos has already deleted. तो आई होप ये आपको नेवर सीन बिफोर ट्रिक देखने में मजा आएगा। इसी तरह हमारा एक दूसरा प्रोजेक्ट है जो कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट सैटरडे आने वाला है, वो है MIS स्पेशल, जहां पे मैं आपको एक कस्टमाइज रिबन बताऊंगा और उसके लिए जो कि किसी मैंने फाइल में नहीं बनाया है, you don't need to create any file, यानी जस्ट आप देखोगे यहाँ पे आपका vba fun एक मेनू बना हुआ है जहां पे तीन कैटेगरी है, select master file, select data folder और मर्ज फाइल। ये बेसिकली मैंने इसलिए बनाया है कि जो MIS स्पेशल है और या कोई सर्वे करते हैं उनके पास मल्टीपल डाटा होते हैं, लाइक कि उनके अगर 100 स्टाफ हैं, 100 स्टाफ को उन्होंने फाइल दे दिया है कि आप लोग data entry करके लाओ और एक साथ फिर उसे मुझे मर्ज करना है, तो हम कैसे करेंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे हमारे पास एक मास्टर डाटा फाइल है जिसमें आप देखेंगे ऑलरेडी ये तीन कॉलम का ही मैंने बना रखा है। आप चाहे जितना कॉलम का बनाइए, कॉलम इज द डायनामिक। तो यहाँ पे ये आपके मास्टर फाइल हो गए और इस फोल्डर में आप देखेंगे हमारे पास मल्टीपल डाटा फाइल है। यहाँ पे देखेंगे अब इस सभी फाइल को यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इतने सारे फाइल हैं, इन सब फाइल को हम कॉपी पेस्ट तो नहीं करना चाहते हैं, तो जस्ट आप अपना excel खोलेंगे, फाइल ओपन करने की जरूरत नहीं है, आप जस्ट मेनू पे जाएंगे, सबसे पहले आप अपने मास्टर फाइल को सिलेक्ट करें। तो यहाँ पे मैं गया और अपने मास्टर फाइल को सिलेक्ट किया, ये मेरा मास्टर फाइल है। अगर अभी आप, अभी आप अगर मर्ज पे क्लिक करेंगे तो ये रन नहीं करेगा, कहेगा सिलेक्ट डाटा फोल्डर, देन आपको फोल्डर सेलेक्ट करना होगा। जैसे ही आप डाटा फोल्डर यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और देन अगर आप मर्ज फाइल करेंगे तो इसमें एक नया और एबिलिटी मैंने दिया है जो कि लास्ट वीडियो में आपने देखा था कि स्प्लैश स्क्रीन एक एडहॉक बेसिस पे था, ये प्रॉपरली वर्क करेगा आपका। जैसे जैसे काम होता जाएगा, जितने फाइल कंप्लीट होते जाएंगे आपके, यहाँ पे देखिएगा ये इस फाइल पे अभी काम कर रहा है और हमारा परसेंटेज बढ़ रहा है। जिस फाइल पे ये वर्क कर रहा है उस फाइल को ये यहाँ पे शो कर रहा है और हमारा यहाँ पे प्रोग्रेस बार उसी के अकॉर्डिंग कंप्लीट हो रहा है कि जैसे जैसे फाइल हमारे डाटा मर्ज होते जा रहे हैं हमारा प्रोग्रेस बार शो होता जा रहा है। तो ये भी एक नेवर सीन बिफोर है जो कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट सैटरडे आप लोग इसके देखने वाले हैं कि मैंने इसे बनाया कैसे।
यहाँ पे मैसेज आएगा फाइनली आपको you have all done. Then अगर आप मास्टर फाइल देखते हो, यहाँ का जो मास्टर फाइल है, इस मास्टर फाइल में आप देखोगे all data has imported, you can see here all data has imported. Okay, and another third project is ready, that is also ये never seen before. How to create a popup display in Excel userform. यहाँ पे जस्ट आप जब इसे आप प्ले करेंगे तो you will never seen before like this. Just you click, see your item item detail is displaying here. अगर आप जहां पे भी क्लिक करेंगे उसके ठीक नीचे ये आएगा, ऐसा नहीं है कि एक ही जगह आएगा। अगर मैं पहले करूंगा तो ये पहले पे आएगा, नीचे करेंगे तो ये नीचे ही दिखाएगा मुझे, यानी ठीक उसी लिस्ट के सामने आपके आइटम डिटेल को पूरा ये दिखाएगा, बताएगा कि कैसे यहाँ पे ये क्या-क्या है, इसका रेट क्या है, जो इसमें है वो सारे के सारे आपको एक पॉपअप के रूप में यहाँ पे दिखाएगा। तो आई होप आप लोग एंजॉय करेंगे इस वीडियो को देखकर। So please please subscribe this channel, जिससे कि हमारे जो भी अपकमिंग वीडियो हैं वो आपको सबसे पहले नोटिफाइड हो, आपको मिले। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।